दॉन है दादा यह कॉंसा हम है बनार सी ले बाडा बनार सी लंगडा क्या रेट का जा रहा है और दुरा सी 19 50 रुफड़ो का डाल कांट सोबे से जिए eller दॉयकर मतलब पंके इस को वए mot मेरा नाम है मोहित महरा और आप देख रहे हैं हमारे यह कुछा है जी हाँ दोस्तों आपकी कमेंट को देखते हुए फैनली मैं उन्नाव का एक हूँ जगह है जिसका नाम मिया गंज में जो फलमंडी लगती है आप बैसे कली यह आम के लिए ही यहां पर मंडी लगती है तो मै कि यहां पर आज उबा हूं और आज की विडियो में पता करेंगे कि निया गंज में क्या आज की डेट में खिस रेट में आप दिख रहा है तो पीछे हमारे ज़े ज़िए बिडियो की फालमंडी नहीं पर और वीडियो स्टार्ट करनेते पहले मैं यहीं पहूंगा अगर और पेली बाइटन को सब्सक्राइब को फिच्ब है, तो इधर देख को सारी चर्ड़ लगे हुई है, इधर पीछे तक रात को माल बीचता है, हमाता है, हर रात में आता हुआ और सुबह भी आता है, देख सकते हो, और इधर हम चलेंगे, इधर देखेंगे, speeds सब रधी लोड़ होके फिलाल जा रहा है क्योंकि अभी एक बच चुका है पूस्ते हैं इधर यह देखिए यहां पर माल लगा हुआ है जादा यह माल भी गया है क्या रेट का भी का है यहां अच्छा फिलाल क्या रेट चला है मंडी का अरे आप तो यहां रहते हैं आपको पता हो ना कि यहां रिद जाति हैं चलिए आगे देह देखते हैं जाद्य को बता है नई चाते है क्योंकि जो मंडी में रहता उसको ना पता हो हुआ कर जाग आर्च का माद का हुआ है और यह लगता है और उस हाई वे से दूते हैं किस रेट का माल इसा कुई यहां पर देखे भाईया दाधा बेच रहे हैं डाधा यह कङौ से हम है बनार्सी लंगडा किया र Εग चर्ट दरिया क्या है किया रैड का जा रहा है प्रवाइब देख लेते हैं यह देखे आप दसेरी भी रखा हुआ है यह दसेरी क्या रेट का जा रहा है अच्छा फिलाल क्या रेट का जा रहा है यह देख सकते हैं और केजी के इसाब से तो यह बताई नहीं रहें और आगे देखते हैं ना सिवम चलो भाई सिवम आई हमको दिखाएंगे यह देखिया रदी बगएरा पड़ा हुआ है काफी मतल लेट हो गया हुआ तो सारा माल बिग गया है इधर ना वो फरादपूर और इधर निया गंज में कैरेट के हिसाब से माल बिगता है देखिया कितना जादा यहां पर भीड लगा हुआ इधर अभी जो है माल बिग रहा है यह आप देख सकते हैं इधर यह है लखनववा लखनववा दादा लखनववा कैसे लिए पता में अभी बात चल रही देखो कितने मुझता है कितना तो यहां पर भाईया बता रहे हैं एक हजार रुपए कैरेट का यह जो लखनवववा यहां पर विक्राए बाकी यह थोड़ा लो में होगा क्योंकि यहां पर देख सकते हैं इसमें पत्ति का लगा हुआ है और ब ओनारसी लंगला यहांपे बहुत ही ज्यादा पर गोतां ही यह राish कितना ज्यादा यहां पे वीड और रागे हम चले Is देखते हैं यह देखिए आपर दसेरी रखा हुआ यह दसेरी के से दसेरी क्यारेट गी यहां आठ सो हजारत खाले नहीं अच्छा किलो के इसाफ से क्या रहत है अच्छा यहां करेट के साफ से बिकती है क्या देख सकते हो यह दो मंडी है यहां पर आपको कैरेट के साफ से माल मिलता है आस्टो रुपर कैरेट आस्टो रुपर कैरेट अब देखे तो पीछे भी पूरा माल लगा हुआ है इधर आप देख सकते हो काफी जदा भीड़ है आगे चलते हैं तो अब देखते हैं आगे भी चलेंगे यार बहुत भीड़ है यहां पर एक बुछे इतना भीड़ है तो दिन अधे लोग इतना भीड़ हो तावगा सुबे टाम है यह देखे इधर पका हुआ माल यह आप पूछते हैं यह पका हुआ क्या रेट का चल रहा है तो देखो यह दिखिया फुल यहां पर डालका रखावा साथ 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 सूरुपए करड़ आपको यहां पर मिल जाएगा पचीस किलो ना पचीस किलो होता है और आगे देखते हैं इधर वोड पर ही भाई मंडी लगती है यहां पर भी बहुत जादा बिड़ है कच्छा माल आपको जो है कैरेट के हिसाब सही मिलेगा और इधर देखते हैं इधर पर यहार कुछ है नहीं बस उतना ही ग पास में यहां पर छोटी सी मंडी लगती ज्यादा बड़ी नहीं लाल मंडी है और यहां पर आप देख़े हो इस्टॉल लगा हुआ यह तो आपको मिल लेगे 50-60 रुपाई किलो यहां पर आम है आप देख सकते हो यहां पर जो है सभी जगह से महल आता है यहां पर क्या है आप यहां से मियागन चोराय से आप संडीला भी जा सकते हो फरादपुर भी जा सकते हो इटावा भी जा सकते हो उन्नाव चकलवनसी बगएरा भी यहां से जा सकते हो यह देखिए माल और यहां पर जो है अरती भी है वो बिचवाते हैं और आगे हम चलेंगे उस साइट से सि लोगों से पूछाओं लेकिन फिलो की हिसाब से नहीं बता रहे हैं कारेक के ता बदेख से आजाओ इधर से आजाओ इस वह यह देखो सारा माल इधर बिग चुका है काइन काफी हो चुका ना इस वज़े से बिग चुका है कि दादा यह देखो अब यह आम कैसे दिये कील वाला हां हां किस रेड़ का साड़े चार्स रुपाय करेड़ का यहां पर कील मिल ला है और यह वाला विया करेड़ का दलवा है 500 रुपाय करेड़ अच्छा लो आगे चलते हैं मैं बैया विया कह रहा हूं लेकिन वो यार ध्यानी नहीं दे रहें यह देखो बाई मंदी जादा बड़ी मंदी नहीं है बज इतनी बड़ी है छोटी सी मंदी है यह शिवम जादा बड़ी नहीं मंदी है यह चोटी ही है छोटी सी जगह में बैसक्ली मंदी परसस से मुझे लग रहा नहीं है ऐसे ही है अब आप जाता है और चला जाता है शेलो भाई आगे हम चलते हैं इधर भी कैरेट्स वगएरा रखे हुए है जो कि माल विका हुआ लगा है देखें ड इधर आप देखेंगे तो यह देखें यहां पर है नेशनल फ्रूड कंपनी बड़ा चोराहा मिया गंच उन्नाओ ठोक फुटकर विक्रेता इधर देखें पूरा मतलब आम इधर लोड हो रहा भी का हुआ हम लगा हुआ है इधर जो है पैकिंग हो रहा है इधर भी पैकिं हो रहा है यह दो छोटी-छोटी करेट में यहां पर पैकिंग हो रहा है देखो सभी वही यह लोग लगे हुआ है पैकिंग करने में अच्छा यह चोटी लिगरेट कितना इसमें बेट आता भी है पंदरा किलो तो यह देखिए चोटी लिगरेट सोती इनमें पंदरा किलो आता है वजन फिलाल तो मुझे यहीं पर देखने को मिली मतलब मलियाबाद में बड़ी लिगरेट चलती 25 किलो वाली अच्छा चोटी पहली बार देख रहा हूं ना यह तो यह देखिए भाइया लोग यहां पर पैकिंग कर रहे हैं आम पर देखो माई स्मार्ट व्लोगर आप डाल दीजिए गा मिया अगंज मंडी आ जाएगा यह यूटू पर आ जाएगा और यह यहां का व्यू पर देखिए यह सिवम चड़ा हुआ हुआ है पेंड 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 और आम तोड रहा ना पढ़ा हुआ देखो भाई है इसको यह गिरा भाई साहब हुदर राम बैठा उआ हुआ के दीजिस वाँ हम भी और दके लाम थैखिग कौना है यह जेख़ो यह यह हिलाओ हा यह यह वाला थेको बिलकुल पीला सिर देखो हगा है यह भाई गीरा बिल्कुल पिला-पिला माल आजाओ जैसा कि आप लोगों ने देखा मैं आए था मिया गली में और यहां का बाव मैंने बेट कर दिया है मंडी भी ऐसे के लिए ज्यादा बड़ी नहीं लगते हैं लेकिन माल बहुत ही ज्यादा यहां पर आता है और करेट के हिसाब सेहां पर माल मिलता है आप लो अंदाजा लगा सकते हो कि किलो की सास्थ पर कौन साथ है वीडियो कासा लागा कमेंट सेक्षन में हमें कमेंट करके जरूर बताएगा में ताओ नेक्स वीडियो आँ तब तक लिए जाई इन जाई बार बंदे मात्रा मिचेती है